बच्चों, अभी हम लोग सॉल्व करने वाले हैं इशू ऑफ शेयर्स का क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग देखेंगे जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया गया है पेज नंबर 342 पर। ओके, तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। देखिएगा इसमें क्या दिया है, Subhash company limited issues 2000 equity shares of rupees 100 each. देखो बच्चों यहाँ पर कितने शेयर्स को इशू किया गया, तो 2000 शेयर्स को, ठीक है। और एक शेयर का प्राइस कितना है बच्चों, 100 रुपये, बराबर। फिर उसके आगे देखो क्या दिया है, एप्लीकेशन पे आपको कितना रुपया मिलता है, तो 30 रुपये मिलते हैं। देखो मैं यहाँ पे लाइन से लिखते जाती हूँ, एप्लीकेशन पे आपको 30 रुपया मिल रहा है। उसके बाद से अलॉटमेंट का ज़रा देख लो, अलॉटमेंट पे कितना मिलता है, तो उस पर भी आपको 30 रुपया ही मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद, अ, आगे क्या है कि rupees forty on first and final call, यानी कि जो आपका फाइनल कॉल है बच्चों, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल, इस पे आपको कितना रुपया मिलता है, तो 40 रुपये मिलते हैं, ठीक है, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल, बराबर। और फिर उसके आगे तो बस यहाँ पे तीन ही इंस्टॉलमेंट है। पहला तो एप्लीकेशन जब भी अप्लाई करेंगे तब हमको 30 रुपये देना पड़ेगा, और जब भी अलॉट मतलब शेयर्स को अलॉट किया जाएगा तो उस टाइम पे 30 रुपये, और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे 40 रुपये, ठीक है। फिर आगे देखो क्या दिया है कि all the shares were subscribed and duly allotted, यानी कि जितने भी शेयर्स हमने इशू किए थे ना बच्चों, सबके सब क्या हो गए, सब्सक्राइब हो गए, और हमने वो शेयर्स उनको अलॉट भी कर दिए, ठीक है। Company made all the calls, यानी कंपनी ने सारे कॉल्स भी किए। फिर all cash was duly received except the first and final call on 100 equity shares. देखो बच्चों सारे के सारे पैसे आपको रिसीव हुए, लेकिन 100 शेयर्स का, ध्यान से सुनना, 100 शेयर्स का फर्स्ट एंड फाइनल कॉल वाला पैसा आपको रिसीव्ड नहीं हुआ, ठीक है। फिर क्या दिया यहाँ पे कि this shares were forfeited by company, मतलब forfeited by company and were reissued as, as fully paid for rupees 75 per share. सुनिए बच्चों ध्यान से, हमने क्या किया, देखो यहाँ पे क्या दिया गया था कि 100 शेयर्स का फर्स्ट एंड फाइनल कॉल आपको नहीं मिला, ठीक है। तो अब अगर नहीं मिला ना तो इसे हमें क्या करना है बच्चों, इसको कैंसिल कर देना है, ठीक है। मतलब फॉरफीचर वाली एंट्री यहाँ पर आएगी, ठीक है। लेकिन अभी इसमें आपको यहीं पे नहीं रुकना, आगे भी देखो कुछ दिया गया है। हमने क्या किया, ये जो शेयर्स है ना उनको फिर से री इशू किया, यानी फिर से हमने उसको इशू किया, ठीक है, मार्केट के अंदर, बराबर। लेकिन इस टाइम पे हमने पैसा कितना रखा, तो 75 पर शेयर, ठीक है। वैसे एक्चुअल में फेस वैल्यू कितना है शेयर का, 100 रुपीज़ है, लेकिन अभी जब हम उसको फिर से इशू कर रहे हैं ना बच्चों, तो वहाँ पे हमने अमाउंट कितना रखा है, पैसा कितना रखा है एक शेयर का, तो 75 रुपीज़, ठीक है। तो इसकी एंट्री कैसे होगी मैं आपको बताऊंगी जब भी हम लोग यहाँ पर पहुंचेंगे तब, ठीक है। चलिए पहले स्टार्टिंग के कुछ एंट्रीज हैं उनको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम इसको आराम से समझ लेंगे, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो चलिए बच्चों ये आपका पूरा क्वेश्चन था। यहाँ पे आपको जनरल एंट्री पास करना है in the books of Subhash company limited, ठीक है। तो इस प्रकार से फॉर्मेट बना लीजिएगा, बहुत अच्छे से जानते हैं, date, particulars, ledger folio, debit amount और क्रेडिट अमाउंट, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एप्लीकेशन वाली एंट्री की जाएगी, है ना। तो एप्लीकेशन कितने के लिए आया है, तो जितने शेयर्स हमने इशू किए थे उतने के लिए ही आया है, ठीक है। चलो देखते हैं पहली एंट्री क्या हो जाएगी बच्चों। यस वेरी गुड, याद आ गया ना आप लोगों को। Yes, bank account debit To equity share application account, equity share application account, ठीक है। अब बताइए पैसा यहाँ पे कितना आएगा, मतलब अमाउंट कितना आएगा, तो कहाँ गया, देखो आपको कितने रुपए मिल रहे हैं एप्लीकेशन पे, तीस रुपए, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि साठ हज़ार रुपए, साठ हज़ार होगा ना, देखो ये तीन जीरो एक जीरो मिला करके मल्टीप्लाई करोगे तो यही मिलेगा, करके देख लेना, ठीक है। चलो बच्चों इसका अभी नरेशन हम लोग लिख देते हैं, क्या लिखेंगे, being application money received, application money received on 2000 shares at the rate of rupees 30 per share. ठीक है बच्चों, तो हमने ये वाली एंट्री कंप्लीट कर ली। अब हम क्या करेंगे, ये जो एप्लीकेशन अमाउंट आया है उसे हम लोग ट्रांसफर करेंगे कहाँ पर, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। तो ट्रांसफर करने की एंट्री तो आप जानते ही हैं, क्या किया जाएगा, इसको हम लोग डेबिट दे देंगे और फिर इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट दे देंगे। चलिए फिर यहाँ पे एंट्री करते हैं, क्या लिखेंगे, equity share application account debit, equity share application account debit to equity share capital account. ठीक है बच्चों, अमाउंट कितना आएगा, उतना ही आएगा, साठ हजार, इतना ही ट्रांसफर करोगे ना जितना मिला है। फिर उसके बाद इसका नरेशन लिख देते हैं, क्या लिखेंगे कि being application money transfer to, transferred to share capital account. ठीक है बच्चों, समझ में आ गया आप लोगों को ये दो एंट्रीज, एप्लीकेशन की दो एंट्रीज हमने कंप्लीट कर ली। अब किसकी बारी है, यस एवरीवन, अलॉटमेंट की बारी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अलॉटमेंट को ड्यू करेंगे, उसके बाद से रिसीव करेंगे। तो ड्यू की एंट्री क्या होती है, देखो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि equity share allotment account debit, to equity share capital account. चलिए बताइए अमाउंट कितना आएगा। तो देखिए बच्चों अलॉटमेंट पे आपको तीस रुपया मिल रहा है तो तीस इंटू टू थाउजेंड कर दो, कितना आएगा, साठ हज़ार आएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे बच्चों साठ हज़ार, ठीक है, इधर भी और इधर भी, बराबर। अब देखो यहाँ पे हम लोग क्या कर, मतलब हमने क्या किया, ड्यू किया ना, तो इसका नरेशन लिखते हैं कि being allotment money due, allotment money due on two thousand shares at the rate of rupees thirty per share. ठीक बच्चों, बात समझ में आ गई आप लोगों को? यस, तो हमने ये भी कर दिया। अब उसके बाद देखो हमने इसको, अ, क्या किया, ड्यू तो कर दिया। अब उसके बाद बारी है इसको रिसीव करने की, ठीक है। तो रिसीव करने की एंट्री क्या होती है आप जानते ही हैं, बैंक अकाउंट को डेबिट करने का, और फिर हम लोग यहाँ पे क्रेडिट किसको करेंगे, तो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे चौथी एंट्री हम लोग करेंगे। अ, क्या बोला था मैंने, यस, बैंक अकाउंट डेबिट। समझ में आ रहा है ना अभी आप लोगों को? देखो कितने अभी सिंपल तरीके से हो रहा है। बोला था ना मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में थोड़ा हार्ड लगेगा, लेकिन प्रैक्टिस करते करते आपको सिंपल लगेगा, ठीक है। Bank account debit to equity share allotment account, ठीक है। इसका नरेशन, अ, नरेशन क्या आ जाएगा बच्चों, यहाँ पे हम लिखेंगे कि being allotment money received, received on 2000 shares at the rate of rupees 30 per share. ठीक, अमाउंट इसका कितना आएगा बच्चों, तो इतना ही आएगा जितना हमने ड्यू किया था उतना हमको रिसीव हो गया, बराबर। यस, चलिए तो ये एंट्री भी हमने कंप्लीट कर ली, आपको समझ में आया ना? तो देख लीजिए बच्चों, एप्लीकेशन की दो entries we have completed, allotment की भी दो एंट्रीज हमने कंप्लीट कर ली, ठीक है। अब बारी है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल की। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तो इसको ड्यू करने वाले हैं, उसके बाद से रिसीव करने वाले हैं, ठीक है। तो ड्यू की एंट्री क्या होती है, देखिए ये चौथी थी ना, यहाँ पर मैं पांचवी एंट्री करती हूँ। अ, क्या लिखेंगे, equity share first and final call account debit to equity share capital account. चलो लिखते इधर, equity share first and final call account debit to equity share capital account.
बताइए बच्चों अमाउंट कितना आएगा? तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे आपको कितना मिलने वाला है? चालीस रुपए के हिसाब से इसका मल्टीप्लाई करके देखो तो फोर टू ज़ा कितना होता है बच्चों? एट होता है, यानी कि एटी थाउजेंड। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे एटी थाउजेंड, ठीक, और इधर भी लिख देंगे एटी थाउजेंड। चलो बच्चों इसका नरेशन लिखते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे कि being first and final call, first and final call money due on 2000 shares at the rate of rupees 40 per share. ठीक है, चलिए बच्चों यहाँ पे हमने इसको भी कर दिया। अब उसके बाद से क्या करना है, तो हमको रिसीव करना पड़ेगा ना, अभी ड्यू कर दिया तो जब मिलेगा तो उसको रिसीव करोगे, बराबर। तो चलिए रिसीव करने की एंट्री क्या होती है, यहाँ पे छठवीं डालते हैं, क्या लिखेंगे, bank account debit, bank account debit to equity share first and final call account, first and final call account. अब मुझे बताइए बच्चों यहाँ पे अमाउंट कितना आएगा, क्या हम लोग एटी थाउजेंड लिख दें? तो ऐसी गलती मत करना। हमने देखा था ना, क्या देखा था कि ये वाला जो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है बच्चों, इसमें आपको हंड्रेड शेयर का पैसा नहीं मिल रहा है, तो जितना पैसा मिल रहा है बस उतना ही आप लिखोगे, उससे ज़्यादा मत लिखना, ठीक है। तो हंड्रेड शेयर का पैसा नहीं मिल रहा है, यानी कितना नहीं मिल रहा है आप लोगों को, तो कितने शेयर्स का पैसा मिल रहा है, टोटल कितने शेयर्स थे, दो हज़ार, ठीक है, जिसमें से हंड्रेड शेयर्स का पैसा आपको ये, अ, ये फर्स्ट एंड फाइनल कॉल नहीं मिला, तो माइनस करो, बताओ यहाँ पे कितना आएगा, जीरो जीरो, फिर, अ, एक हज़ार नौ सौ, इतने शेयर्स का ही पैसा आप लोगों को मिल रहा है। तो चलो मल्टीप्लाई करो अभी, तो जीरो जीरो तीन जीरो यहाँ पे आ जाएगा, thirty six, seventy six thousand, ठीक है। कितना मिल रहा है बच्चों आपको, खाली बस सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। चलो यहाँ पे हम लिख देते हैं सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। समझाना कैसे किया अच्छे से समझ लीजिए, जितना पैसा मिलता है बस उसी को लिखने का, अपने मन से कुछ भी नहीं लिखने का, ठीक है। चलिए अभी इसकी, अ, इसका नरेशन लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि being first and final call money received, first and final call Money received at the rate of rupees forty per share. ठीक है बच्चों, समझ गए ना अच्छे से? यस, तो हमने ये भी कर दिया, बराबर। अब इसके आगे हमें क्या करना है, तो फॉरफीचर वाली एंट्री करनी है। देखो जब हमको ये पैसा नहीं मिला ना, तो हम क्या करने वाले हैं, हंड्रेड शेयर्स को कैंसिल करने वाले हैं, ठीक है। तो कैंसिल करने की एंट्री क्या होती है, पिछले क्वेश्चन में हमने देखा ही था। चलिए एक बार फिर से हम इसको अच्छे से समझ लेंगे, लेकिन उससे पहले ये सब कुछ तो मुझे ना मिटाई लेने दो, अब इसकी ज़रूरत नहीं है ना, जब तक ज़रूरत थी तब तक हमने इसको यहीं पे रहने दिया था, अब इसको हटा देते हैं। ये छठवीं एंट्री थी। अब जाके यहाँ पे सातवीं एंट्री किसकी होगी बच्चों, तो शेयर को कैंसिल करने की, ठीक है। तो जब हम लोग शेयर को कैंसिल करेंगे बच्चों तो एंट्री क्या आएगी, आप लोग याद कीजिए कितने शेयर्स को हम कैंसिल कर रहे हैं, हंड्रेड शेयर्स को, ठीक है। तो क्या करने वाले हैं, इतने शेयर्स का पैसा जो हमने शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर किया था उसको हम लोग वापस से निकालने वाले हैं, ठीक है। तो जब हम शेयर कैपिटल से पैसा निकालेंगे बच्चों तो हमें क्या करना पड़ेगा, शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट देना पड़ेगा, बराबर। तो यहाँ पर हम सबसे ऊपर क्या लिखेंगे, equity share capital account debit, ठीक है। अब देखो बच्चों इसको हमने डेबिट दे दिया। अब आपको कौन सा पैसा नहीं मिला था, तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल आपको नहीं मिला था, तो इसे आप लोग क्रेडिट करोगे। क्या लिखोगे, to equity share first and final call account, ठीक है बच्चों। और रुको, यहीं पे आपको रुकना नहीं है, अभी इसके आगे भी करना है, बताती हूँ। पहले तो इसका अमाउंट देख लेते हैं। इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में अमाउंट कितना आएगा बच्चों, तो हम लोग हंड्रेड शेयर्स कैंसिल कर रहे हैं, ठीक है। और एक शेयर का प्राइस कितना है, जल्दी से बोलो, यस हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। तो हमने, अ, जो ट्रांसफर किया था वो हम निकाल रहे हैं ना, तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल कितना अमाउंट आएगा, टेन थाउजेंड, यानी कि टेन थाउजेंड हम लोग क्या करने वाले हैं बच्चों, इक्विटी शेयर कैपिटल में से हम लोग निकालने वाले हैं। क्यों ऐसा, क्योंकि हम तो पहले, हमने पहले ही उधर ट्रांसफर कर दिया था, लेकिन बाद में हमें पता चला कि हंड्रेड शेयर्स को हमें क्या करना है, कैंसिल करना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अ, ये जो टेन थाउजेंड है वो हम लोग इक्विटी शेयर कैपिटल से निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमने इसको निकाल लिया। अब देखो हमें कौन सा वाला पैसा नहीं मिला था, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल नहीं मिला था। कितना नहीं मिला था बच्चों, तो कितना नहीं मिला था, अ, चार हज़ार नहीं मिले थे, ठीक है, चार हज़ार नहीं मिले थे। मुझे कैसे पता चला चार हज़ार आएगा, तो देखो बच्चों हंड्रेड शेयर्स और उसके ऊपर हमको चालीस रुपया मिल रहा था ना फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के ऊपर, दोनों का मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा, चार हज़ार, ठीक है बच्चों। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब देखिए जो आपको पहले से पैसा मिला हुआ था, जैसे कि एप्लीकेशन और अलॉटमेंट तो मिला था ना, देखो ये जो सौ शेयर्स है बच्चों, इसका एप्लीकेशन मनी हमको मिला था और अलॉटमेंट वाला पैसा भी मिले, मिला था, ठीक है। तो उसे हम लोग क्या करेंगे, उसे हमने इक्विटी शेयर कैपिटल से तो निकाल लिया, लेकिन वो पैसा अभी भी हमारे पास है, तो उसको किधर लेकर के जाने का बताया था ना, शेयर फॉरफीचर अकाउंट में, ठीक है, उसके लिए एक सेपरेट अकाउंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, to equity share forfeiture account, To equity share forfeiture account. चलो बताओ अमाउंट कितना आएगा? यस वेरी गुड, छः हज़ार। ठीक है, समझ गए ना अच्छे से। चलिए बच्चों अब इसका हम लोग यहाँ पर नरेशन लिख देते हैं, being forfeiture of hundred shares on account of non payment of non payment of call amount, call money. ठीक है, हमने कॉल मनी नहीं दिया, मतलब उन्होंने पे नहीं किया सामने वाले ने, इसके लिए हमने क्या कर दिया, जो हंड्रेड शेयर्स थे उसको फॉरफीचर कर दिया। ठीक है, कैंसिल कर दिया, बराबर। इतनी बातें समझ में आई। ये आपका कॉल्स इन अरियर्स है, हमने कॉल किया लेकिन पैसा नहीं मिला। और ये क्या है बच्चों, तो ये आपका, अ, वो अमाउंट है जो ये एप्लीकेशन और अलॉटमेंट पे आप लोगों को मिला था। ठीक है, ये बात आपको अच्छे से क्लियर है। अब देखो आगे क्या दिया गया था क्वेश्चन में कि जो हंड्रेड शेयर्स हमने कैंसिल किए थे ना बच्चों, उसको हमने वापस से मार्केट में क्या किया, इशू किया। लेकिन इस टाइम पे जब भी हमने इशू किया तो प्राइस कितना रखा है, ओनली सेवेंटी फाइव रुपीज़। वैसे फेस वैल्यू कितना है शेयर्स का बताना ज़रा, यस हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अभी जब हम दोबारा से क्या कर रहे हैं बच्चों, इशू कर रहे हैं, तो हमने अमाउंट कितना रखा है, पचहत्तर रुपये। ठीक है, समझ में आ रहा है, यानी हम यहाँ पे अपना पच्चीस रुपये का नुकसान कर रहे हैं। तो ये जो नुकसान हम कर रहे हैं ना, इसकी भरपाई कहाँ से की जाएगी बताइए, तो यहाँ से की जाएगी, क्योंकि इसमें तो हमको प्रॉफिट हो गया था ना। आप बोलेंगे कैसे प्रॉफिट हुआ था, ध्यान से सुनो। हाँ देखो, सामने वाले ने क्या किया बच्चों, एप्लीकेशन मनी दिया, अलॉटमेंट मनी दिया, लेकिन उसने बस वो लास्ट वाला कॉल मनी नहीं दिया था। ठीक है, तो हमने क्या किया, उसका पूरा के पूरा शेयर कैंसिल कर दिया और हमने उसका एप्लीकेशन मनी और अलॉटमेंट मनी वापस भी नहीं किया। ठीक है, तो वो पैसा तो हमारे लिए प्रॉफिट है ना। ये जो आपको शेयर फॉरफीचर में ये जो पैसा छः हज़ार रुपये दिख रहा है, एक तरीके से ये आपके लिए प्रॉफिट है बच्चों। ठीक है, तो इसकी भरपाई, ये जो यहाँ पे आपको घाटा हो रहा है, इसकी भरपाई कहाँ से करोगे, तो यहाँ से करोगे। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो इसीलिए तो हम लोग इसको अलग अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, ताकि इधर हमको यानी शेयर को वापस से, अ, री इशू करने पे अगर हमको कोई भी नुकसान होता है, पैसा कम पड़ता है, तो वो हम लोग इधर से मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसकी एंट्री कैसे होगी बताऊं आपको। तो जब हम लोग मार्केट में वापस से शेयर को इशू करेंगे तो बच्चों उसके लिए एप्लीकेशन आएगा। ठीक है, तो वहाँ पे हमको अब पैसा कितना मिल रहा है, अ, सेवेंटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से कैलकुलेशन हम कर लेंगे। चलिए आपको बताती हूँ। तो जब भी आपको पैसा मिलता है तो बच्चों क्या करने का, बैंक अकाउंट को डेबिट देने का। ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं बैंक अकाउंट डेबिट।
बच्चों यहाँ पर अमाउंट कितना आएगा, तो देखो आपने सेवेंटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से क्या किया है, मार्केट में शेयर्स को इशू किया है ना, तो दोनों का मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा बच्चों, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। यानी जब आपने शेयर्स को वापस से इशू किया तो आपको कितना अमाउंट मिल रहा है, only seven thousand five hundred. Actual में आपको कितना मिलना चाहिए था बच्चों, तो एक शेयर का फेस वैल्यू कितना, हंड्रेड है, तो हंड्रेड शेयर्स का कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड। यानी आपको मिलना कितना चाहिए था, यस टेन थाउजेंड मिलना चाहिए था, लेकिन कितना मिल रहा है, ओनली सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पे तो आपको नुकसान हो रहा है। अभी इस नुकसान की भरपाई कहाँ से करोगे, तो जी हाँ आप यहीं से करोगे, यहीं से, ठीक है। ये छः हज़ार में से आप कितना निकालोगे कि दस हज़ार हो जाए, बताइए। सात हज़ार पाँच सौ में कितना हम प्लस करेंगे तो दस हज़ार होगा, दो हज़ार पाँच सौ। यानी हम क्या करने वाले हैं, शेयर फॉर फीचर अकाउंट से टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड को निकालने वाले हैं, ठीक है। तो जब आप शेयर फॉर फीचर अकाउंट से पैसा निकालोगे बच्चों तो उसे आपको क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। याद रखना, जब पैसा जा रहा था, जब हम पैसा उसमें डाल रहे थे तो हमने क्रेडिट किया, जब पैसा निकाल रहे तो डेबिट करना है। उसी प्रकार से देखो यहाँ पे भी हमने किया ना, जब इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में पैसा डालते हैं, ठीक है, जब ट्रांसफर करते हैं तो उसको क्रेडिट करते हैं, लेकिन जब हमने इधर, अ, निकाला था तो हमने क्या किया था बच्चों, डेबिट किया था। उसी तरीके से इसका भी है, जब हम उसमें से पैसा निकाल रहे हैं तो उसको क्या करने वाले हैं, डेबिट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, equity share forfeiture account, forfeiture account कितना आएगा बच्चों, इसको हम लोग डेबिट करेंगे, ठीक है, डेबिट, तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, समझ गए। उसके बाद यहाँ पे क्रेडिट किसको करेंगे, तो ये जो दोनों पैसे हैं बच्चों इसे अभी हम कहाँ पे ट्रांसफर करेंगे, yes equity share capital account में ट्रांसफर करेंगे, क्योंकि अब तो वो हमारे लिए शेयर कैपिटल ही है ना, क्योंकि वो तो शेयर का पैसा है और जो भी शेयर का पैसा है वो तो कैपिटल में ही जाता है, तो उसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे। यहाँ पे लिखेंगे to equity share capital account, समझ गए ना अच्छे से, yes equity share capital account कितना आएगा, सात हज़ार पाँच सौ और दो हज़ार पाँच सौ, यस मिला करके कितना हो जाएगा, दस हज़ार रुपये। तो ये दस हज़ार हमने ट्रांसफ़र कर दिया कहाँ पर, तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में। जितना पैसा हमने निकाला था उतना पैसा हमने वापस से हमारे कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है बच्चों, अच्छे से समझ में आ गया ना। अब उसके बाद लास्ट में देखो हमको एक और चीज़ करना है, अभी यहीं पे रुकना मत, क्या करना है, अरे रुको इसका नरेशन तो लिख दूँ। क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखते हैं कि being reissue of hundred shares, ठीक है, at the rate of rupees seventy five per share. नीचे तक चले जाऊं, चलो चले ही जाते हैं।
Hundred shares at the rate of rupees seventy five per share. ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। चलिए इसको हमने यहाँ पे बंद कर दिया। ठीक, अब देखो बच्चों, हमें लास्ट में किसका एंट्री करना है आपको पता है। सुनो, ये वाला जो फॉरफीचर अकाउंट में हमने ना ये जो पैसा ट्रांसफर किया था, ये हम लोग कब तक रखते हैं, जब तक हम शेयर को री इशू ना कर दे। एक बार अगर हमने शेयर्स को फिर से, अ, इशू कर दिया, ठीक है, तब जाके आपको क्या करना होता है, जो भी एक्सेस अमाउंट होता है ना बच्चों, उसे आपको कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है। ठीक है, ये आप कब तक यहाँ रखोगे, जब तक आप, अ, वापस से शेयर्स को री इशू नहीं कर देते। ठीक है, तो हमने यहाँ पे शेयर्स को री इशू कर दिया। ठीक है, जो भी नुकसान फायदा होने वाला था वो हमने इधर से उठा करके एडजस्ट कर लिया, तो बस अब इसका काम खत्म। ठीक है, ये परमानेंट नहीं होता है, ये टेम्पररी बेसिस पे होता है। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो अब यहाँ पे जो भी पैसा बचा हुआ है, इसमें से हमने दो हज़ार पाँच सौ रुपये तो निकाल लिया। अब जो भी यहाँ पे पैसा बचा हुआ है, ठीक है, तो उसे हम लोग कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। ठीक है बच्चों, तो जब आप लोग इसको कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करोगे तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, तो यहाँ से हम पैसा निकालेंगे कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर, यानी कि इसे हमको डेबिट देना है और फिर कैपिटल रिजर्व अकाउंट को क्रेडिट देना है। ठीक, चलिए यहाँ पे और नाइन्थ वाली एंट्री कर देते हैं। क्या लिखेंगे कि equity share forfeiture account debit to, क्या बोला था मैंने, कैपिटल रिजर्व अकाउंट। बताइए बच्चों अमाउंट कितना आएगा, तो छः हज़ार में से दो हज़ार पाँच सौ को माइनस कर दो, तीन हज़ार पाँच सौ ही आएगा ना, जीरो जीरो, अम, पाँच में से, हाँ तीन हज़ार पाँच सौ। ठीक है, इसको मिटा दूँ। ठीक, चलिए बच्चों अभी इसका नरेशन लिख देते हैं। Being balance of share forfeiture account transfer to, कहाँ पे ट्रांसफ़र किया, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में, तो यहाँ पे लिख देते हैं transfer to capital reserve account. ठीक है बच्चों, समझ गए ना अच्छे से, यस। अब उसके बाद आपको टोटल कर देना है, बस यहीं पे ये ख़त्म हो गया, बस इतना ही था। चलिए अब इसका टोटल करना पड़ेगा हम लोगों को।
चलिए करते हैं। तो साठ हज़ार और साठ हज़ार, ये भी छः, ये भी छः, तो दो लाख चालीस हज़ार। दो लाख चालीस हज़ार में अस्सी हज़ार को प्लस करोगे तो कितना आएगा बच्चों? दो लाख चालीस, फिर इधर से साठ, यानी कि तीन लाख बीस हज़ार। ठीक है, तीन लाख बीस हज़ार में ये दस हज़ार को प्लस किया तो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड, फिर ये सेवेंटी को प्लस किया तो चार लाख छः हज़ार, ठीक, फिर ये टेन थाउजेंड, तो फोर लाख सिक्सटीन थाउजेंड और ये थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा बच्चों? एक मिनट, हाँ, four lakh sixteen thousand plus plus four lakh six thousand था ना, एक मिनट रुको, सिक्सटीन ही हुआ था शायद से, रुको मैं ना फिर से टोटल करने दो, सब इसमें गड़बड़ हो गया है, एक बार फिर से करती हूँ। इधर आया था दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है चलो अच्छी बात है। फिर उसके बाद अस्सी हज़ार, seventy six thousand, eighty thousand, इसमें प्लस करेंगे तो ज़ीरो, ये वाला ज़ीरो, इधर इधर, आठ चार बारह, कितना आया? तीन लाख बीस हज़ार। ठीक है, तीन लाख बीस हज़ार में किसको प्लस करेंगे बच्चों? सेवेंटी सिक्स थाउजेंड को प्लस कर देते इधर, फिर उसके बाद दस हज़ार, फिर ये दस हज़ार, ज़ीरो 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 छः सात दो नौ एक दस एक ग्यारह, चार लाख सोलह हज़ार। हाँ सही तो किया था मैंने। फिर इसमें तीन हज़ार पाँच सौ को जोड़ देंगे, ज़ीरो ज़ीरो पाँच छः तीन नौ। देखो बच्चों four lakh nineteen thousand five hundred. चलिए लिख देते हैं इधर, इस साइड भी और इस साइड भी। ठीक है, आप लोग भी टोटल कर लीजिएगा, इतना ही आएगा four lakh nineteen thousand five hundred. Okay, तो फाइनली क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है बच्चों, आप लोग देख सकते हो। ठीक, ये लास्ट वाली एंट्री आप लोग ज़रूर याद रखना कैसे इसको करना है। ठीक है, बस आप लोग इसी को समझ लीजिए, बाकी इधर का तो आसान है, इधर का तो आपने पहले भी किया था। ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, कुछ भी डाउट रहे तो ज़रूर पूछ सकते हैं आप लोग मुझसे। ठीक है, Instagram पे, Telegram पे ज़रूर पूछिएगा। तो अब आपका एक और क्वेश्चन रह जाता है, क्वेश्चन नंबर एट। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन में भी आपको बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। ठीक है, तो चलो बच्चों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए, पढ़ाई करते रहिए। ठीक।